तो चलिए कैसे हो सब मस जवाद जिन्दा बाद वेलकम टो वन न्यू लाइव इस्ट्रीम तो अभी जो यहाँ पर मैच कवर करने वाले हैं वो है इंगलाइन बनाम आर्लाइन का मैं आपको बतादा चलू दोस्तों यह जो है न वर्लकप 2022 का 20 वे नंबर का मैच जा पर आपक को जो है आर्लाइन की कप्तान जो है एंड्रू नजराने वाले ग्रूप भी का मैच है और अब देखने वाली बात है कौन से टीम जो इस मुकाबले को जीती सबसे पहले बात करें मुकाबले की तो अभी टॉस का समय जो हो चला है और कहने कि यहाप आप से कुछी दिर टॉस को जिती और टॉस को जितने के बाद क्या है यहाप पहले गेनवाजी करने का निदने लिया जाता है या फिर पहले बल्ले बाजी को याद होगा जब यहां पर बहुत और पाकिस्तान का मैच खेला गया था था न तो वहां पर पाकिस्तान की टीम ने पहले बल्लिवाजी कर दिए और भारतिये टीम ने चेस करे थी मतलब एक पिस के उपर जो है ना वाला कि ये तो टॉस के समय पता चले है किस तरीके से जो या की जो विकेट है ना जिस तरीके की पीछ है किस तरीके की विकेट है क्या है या पर तेज गेन बाजों को मज़़त मिलेगी या फिर फास्ट गेन बाजों को ये देखना लाज मेरेगा तो दोस्तों ये रही पीछ रिपोर्ट ये सेम वही पीछ है जहां पर दोस्तों जो है इंडिया और पाकिस्तान का मैच खिला गया था अगर आप या पर मैलबरम क्रिकेट ग्राउंड की पीछ देखे न तो एकदम से एकदम ये मतलब सपार्ट पीछ तो नहीं बोलूगा हलकी सी सपार्ट लेकिन यहां पे घास भी मौझूद है और ऐसी पीछों के अंदर जो नहीं कहिने के शुरू के ओवर्स में बल्लेबाजी करना मश्किल होता है आपने देखा होगा कि जब भारत और पाकिस्तान का मैच खिला गया था नहीं तो दोनों ही टीमों के जो पावर प्ले में जो गेंबाज जो मैलबरम क्रिकेट डिश्क ग्राउंड एम सी जी का जहां पर इंडिया और पाकिस्तान का मैच जहां पर खेला गया था और दोस्तों मैं आपको इस पिछ के बारे बतां दूँ तो अगर आप दोस्तों देखे न तो अभी तक जो है दोस्तों इस मैदान के ऊपर लगबंग जो है ना 13 मुकाबले जो है खेले जाचुके दे रांटरशे तेरा मुकाबले दान के ऊपर खेले गए जिसमेंसे टार ज chodzi'd करने वाले टीम ने 40-46 प्रतिशेथ मुकाबले जिती है और टॉस इतने के बाद गेंग बाजी करने वाले टीम ने 54 मुकाबले जिती है मतलब दोस्तों अगर आप देखे रहें तो ज्यादा तर मुकाबले यहां पे 6 सक करने वाले टेम जिती है और कहिने कई आप अगर England की टीम या फिर Ireland की टीम दोनों में से अगर कोई भी टीम यहां पे टॉस को जिती है तो Highly chances से यहां पर रहेंगे कि वो टॉस जितने के बाज जो है गिंद बाज ही करने का यहाँ पर जो है नेड़नल है और आज का जो मुकाबला है काफी जो इंपोर्टन्ट रहने वाला है और आप देखते हैं कौन से टीम जो यहाँ पर मुकाबले को जीती अगर हम बात कर लें दोने टीमों के रिसेंट फॉर्म के बारे में तो गाइस अगर आप देखें तो दोस्तों इंगलैंड की जो टीम है ना कंटीन्यू पांच मुकाबले या पर कंटीन्यू जीत कर रही है तो इंगलैंड की टीम जो है एक तरीके से एक विजहरत पर बैटी हुई है और इंगलैंड की जो टीम है पिछले पांच मुकाबले आप एक कंटीनियू जीत कर आई है वही पे अगर हम बात कर लेते हैं आरलैंड की टीम की तो आरलैंड की जो टीम है न पिछले पांच में से तिन मुकाबले आ रही है और दो मुकाबले जीती है करीने के अगर आप इस आकड़ों को देखे न तो इंगलाइंट के टीम के जीतने के चांसे जो है मुझे काफी जादा लग रहे हैं वही पे दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं टॉस की तो टॉस जो है ने दोस्तों भारती है समय के अनुस्तार आपसे कुछी मिन्टों के बाद आपको होता हो नसराएगा और टॉस के कुछी दिर बात जो है आपको यहापे मुकाबला भी जो है ना शुरू होता हो नसराएग मैं में सबसे पहले बलेबाच निया पर ऐल्यक शेल्ज और अलेक्श इल्स के साथ जौश बर्ड लर जो की आपको इंगलाइट के टीम की तरफ से सलामई बल्यबाचvideo में नजरांगे और कहने कहीं थो दोस्तों अगर ये दोनों भुले बाज ऐसे बुले बाज है जो कि जादा समय लेते नहीं हैं पहली ही गेंसे ही मतलब बल्ला गुमाते हैं और कहने कि यह दोनों भुले बाज पावर प्ले तक के भी बले बाज ही करते न तो फिर बाए इंगलाइन के टीम जोए एक बड़े टोटल की तरफ जोई न अग्रैसर होते हुए आपको निज़राएगी वही पे दोस्तों गरहाँ बात कर लेते नमबा तिन की तो नमबा तिन पे दोस्तों जोई आपको आज के इस मुकाबले के अंदर जोई डेविड मलाण इहाँ पर निचलाने वाले डेविड मलान जो कि एक भार्उ झानदार बल्ले बाच जो थे आन्साधर यह एक कहीं हीटर बल्ले बाच है और यह के तोड़ीन आम इस मुकाबले के आनल नम्बाच पर बल्लेबाची करते हो निज राते हैं वहीं पर दोस्तों अगर मढथ करना और बल्लेबाची करना विजानते पिछले कुछ समय से देखे ना तो बैन श्टोक्स ने गेनबाजी से तो अच्छी विक्रे निकाली है लेकिन इनका बल्ला जो है काफी समय से शानत है और आज एक बड़ा मुकाबला है और के इंग्लाइण के सामने जो है आर्लाइण के टीम ठोड़सी कमजोर है तो कमजोर टीम के सामने जो है ना बैन निश्टोक्स आज एक अच्छा बल्लेवाजी करते हुए आपको निश्टोक्स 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 न प्लेयर रहने वाले हैं वहीं पर दोस्तों यहां पर मोहिन अली टीम के अंदर शामिल किये गया है और आज के इस मुकामले के अंदर नमबर शे पर बल्ले बाजी करते हुए यहां पर मोहिन अली आपको नज़राएंगे जो कि आपको जो है ओल राउंडर की भूमी काम नज़राएंगे और के इने काईज यह बल्ले से भी रन मनाते हैं और अपनी गेंद के बल्भूते भी विकेट चिटकाने माईर है वही पर दोस्तों बात कर लेते हैं नमबर साथ की तो नमबर साथ पर दोस्तों यहां पर सैम करन मौचूद है सैम करन भी का इस ओल राउंडर है गेनबाजी बलेबाजी दोनों ही करना चानते हैं लेकिन एक रिपोर्ट की मुताबिक ऐसा माना जा रहा है कि आज सैम करन की जगह कहने कि यहाँ पर डेविड विले को खिला जा सकता है और डेविड विले भी जो आना ओल राउंडर है गेनबाजी बलेबाजी दोनों ही जो आना यहाँ पर कर लेते हैं वही पर दोस्तों बात कर लेते हैं नंबर आठ की तो नंबर आठ पर यहाँ पर आपको तेज गेनबाज क्रिस फुक्स निचराएंगे जो की शुरू की ओरस में गिइनबाजी करते हैं इस तेट करते हैं गांद नमबर 9 आप आगर आपको आदिल राशित तेकिंगे जब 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 लगलाने की टीम को एक विकेट की त echo ऊफ तब तब कफ्तान बटलर जो आदिल राशीद के हाथ में गेंद थमा देते हैं और कहने कि आदिल राशीद जो आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नमबर नौ पर खेल तो निजराएंगे वही पे नमबर दस पर देख लेते तो नमबर दस पर आपको रिशी टॉपले खेल तो काफी अच्छी हो चुकी है अब मतलब बिलकुल यहां पर स्टम टो स्टम गेंबाची करते हैं वही पर नमबर ग्यारा पर अगर आप देखे दोस्तों तो नमबर ग्यारा पर जो यहां पर मार्क वुड़ आपको खेल तो निजराएंगे तो कहने कहीं गई गईज यह इंगलाइड या फिर आरलाइड कोई से टीम जो इस मुकाबले को जीतेगी आप लोग दोस्तों यहां पर अपने अपनी प्रीडिक्शन बता दिए आप यहां पर इंगलाइड के टीम को सपोर्ट कर रहो या फिर आप यहां और दोस्तों अगर आपके मन में कुछ भी सवा हो अगर आप देखें तो इंग्लाइंड के टिम के पांस जो है ना बल्लेबाजी में बहुत ही गहरा ही है लगबग नंबर आठ तक यहां में बल्लेबाजी मौझूद है अगर आप देखें तो मोहीन अली सैम करन बैन श्टोक्स यह जो नगाइस तीन इनके और राउंडर ग गेनबाज के विकल्प में बैन श्टोक्स तो कहने के इंग्लाइंड के टिम के पांस जो है ना गेनबाज हो के तो कमी नहीं है एक से एक का दुरंदर यहां पर मौझूद है और मैं आपको बताता चलो दोस्तों यहां पर टॉस का समय हो चला है और कहीने कि एकर आप देख भलेबाजी करने का निusion لिया जाता है या फिर पहले गेनबाजी करने का और दोस्तों बात कर लेते हैं आज की मुकाबले की तो आज का जोए मुकाबला गाई यह खहला जा रहा है मेलपुर्ण ट्रिकेड इस्टेडियम में यह वही मैदान है दोस्तों एंसे जी का जिए प माच तो पाकिस्तान की टीम ने जो है पहले बले बाच करे लिए और लिएत यह नहीं को चेस कर लिया था तो तो कहीं नहीं कई यहाँ पर पीछर यहां पर पिछुरु के वर्स में बल्ली बाची करना मुश्कील होता है लेकिन जैसे जैसे जो है ना गेंद यहां पर पुरानी होती ही चले जाती है वैसे वैसे दोस्तों जो है यहां पर बल्लेबाजी करना आसान होता है आपने जब इंडिया और पाकिस्तान का मैच भी दिखा होगा तो आपने दिखा होगा दोनों ही टीमों के तरफ से जो है ना अगर आप देखें तो यहाँ पर हलकी हलकी घास भी मौझूद है और जब भी दोस्तों ऐसी कड़क पीछों के अंदर घास मौझूद होती न तब तब जो है दोस्तों इस पीनस को भी कहने की गुमाओ मिलता है अब देखना है यहाँ पर लाजमी होगा कि जब एक्सपर्ट स मैं आपको बता दू इंग्लैंड की जो टीम है अब पिछले पांच मुकाबले यहाँ पर कंटीनू जीत कराई है और दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर बारिश आने की चांसे से आप ही है यहाँ पर नहीं क्योंकि आपको बता है कि यह जो मैचे से सारे के सारे वो यहाँ पर जो एना दोस्तो इंगलाइंड में खेले अमलब आउस्ट्रेलिया में खेले जा रहे हैं और आउस्ट्रेलिया का वैदर कंडिशन समय पता है कि वहाँ पर जो एना का इस साल के मतलब 2400 गंटे और 355 दिन जो लगातर वारिश आती हैं तो कहिने के दोस्तो यहाँ पर आज की जो पीच रिपोर्ट बताना जो है काफी ज्यादा इंपोर्टन रहने वाला है अगर हम दोस्तो बात करें तो इस पिच का जो आवरेज स्कोर है पहले पारी के अंदर वो है 142 का बतलब जो कोई भी टीम दोस्तो यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करती है लगबग 142 रन मनाती हैं और बात करतें दोस्तो पिच के आवरेज स्कोर के बारे में तो वो 126 का है और वही पे अगर हम बात कर लेतें पिच के हाईश टोटल के बारे में तो पिच का जो हाईश टोटल है वो है 184 का दोस्तो मैं आपको बतारा चलू अभी तक जो है दोस्तो इस मैदान के उपर पहली पारी के अंदर जो है ना 184 रन से जादा रन नहीं बने है अगर आज यहाँ पे इंगलाइन या फिर आरलाइन के टीम पहले बल्ले बाजी करते हुए 184 रन मना लेती है तो एक नया रिकॉर्ड जो है इस पिच के उपर बन जाएगा साती में दोस्तो अगर हम पिच के हायेश रन्चेस की बात करें तो वो है 172 का मैं आपको बता रहे चलू दोस्तो इस मैदान के उपर जो है अभी तक ए 172 रनों से जादा रन्स यहाँ पर छेस नहीं हुए तो कहिने के दोस्तो अगर यहाँ पर इंग्लैन्ड या फिर आर्लैन्ड की टीम जो है पहले बल्ले बाजी करते हुए इस विकेट के उपर एक सो साथ से लेके 180 रन यहाँ पर बना लेती है तो कहिने कई गई गई यहाँ पर एक जो है न मैच विनिंग टोटल रहेगा अगर 160 से लेके 180 रन जो है इस पिछ के उपर बन जाती है तो कहिने के दोस्तों यहाँ पर एक मैच विनिंग टोटल रहेगा इस पिछ के उपर और दोस्तों आपको कह लगता है यहाँ पर इंगलेंड या फिर आर्लेंड कौन से टीम जो इस मुकाबले को जिदेगी आप जो एकिस से टीम को जो है सापोर्ट कर रहे हो अपनी अपनी प्रेडिशन मताद जीएगा इंगलेंड बना हम आर्लेंड का जो है मुकाबला खिला जाएगा MCG क्रिकेट इस्टेडियम में यह वही मैदान है जहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान का मैच खिला गया था और उसी से मैदान के उपर जो है न दोस्तो आज का अभी का मैच जो होता हुआ जो है नजराएगा वही पर दोस्तो अगर हम बात कर लेते हैं टॉस के बारे में तो मैं आपको बता दो चोले दोस्तो टॉस के लिए अगर आप देखे न तो ज़्यादा समय यहाँ पर बचा नहीं है आप से कुछी दिर बात जो है दोस्तो यहाँ पर आपको इंगलाइंड की कप्तान जो है जोश पटलर और वही पर जो है आर्लैंड की कप्तान जो है एंडू यहाँ पर मैदान में आतो निजराएगे और टॉस का सिक्का जो है उचलतो निजराएगा और मैं आपको बता दो दोस्तो MCG क्रिकेट ग्राउन के कुछ है मेरे पास स्टैट्स है जो कि मैं आपके साथ और शियर करें तो दोस्तो अगर आप देखे न तो अभी तक जो है तेरा मुकाबले जो है दोस्तो इस MCG क्रिकेट श्टेडियम में खेले गए हैं वर्ल्लकप के जिसमें से 6 मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाले टीम ने जिती है और 7 मुकाबले जो है पहले गेन बा प्रतिश्यद होते हैं और जो कोई भी टीम दोस्तो टॉस जीतने के बाद पहले गेन बाजी करने करने का निर्णाए लेती है उनके जितने के चांसे जो है दोस्तो के टीम दोस्तों यंदाप नियुकर आरलांड के टीम जोने यहां पर फिर आरलांड को भी कि आपने चेक कमेंट सेक्षिन के इंदर बता देगा अब जब यहाँ पर मैं जीतने की बात हो रही है तो मैं आपको बता दू दोस्तों अगर आप देखे न तो इंगलाइट की जो टीम ने पिछले पांच के पांच मुकाबले जो हैं इंगलाइट के टीम जीती हैं पिछले पांच टीटवैंटी मुकाबले जो की इंगलाइट के टीम ने जीती हैं पिछले पांच के पांच मुकाबले जो है जीतकर यहाँ पे इंगलाइट के टीम आई है वही पर review दोस्तों अक्र जीत कराई है एक तरीके से देखा जाये तो इंगलांड की जो टीम है ना विजयरच पर बैल्टी हुई है और वो विजयरच जो है लगातार बढ़ रहा है अब दोस्तों यहाँ पर टॉस के लिए ज़्यादा समय बचा नहीं अगर आप देखें तो कुछी मिन्टों का कुछी पलों का समय बचा हुआ है और गैस तॉस के पहले जो है मैं आप लोगों के साथ कुछ और इंफॉर्मेशन शेयर कर देता हूँ और टॉस जैसी हुजाए कर उसके बाद जो है दोस्तों मैं आपको जो है ना ग्राइन लिख की फैंटेसी टीम शेयर करूगा लेकिन पहले एक बाद टॉस को ने देते है और देखा जाए तो यहाँ पर देखा जाए तो टॉस कोन से टीम जित्ती है और यहाँ पर गॉंडिया कॉमेडी जी भी हमारे सा जूट चुके तो का इस देखने वाली बात रहेगी कि यहाँ पर टॉस कोन से टीम जित्ती है इंग्लाइन बना हम आरलाइन का दोस्तों जो यहाँ पर मुकाबला शुरू होने वाला है और अगर आप देखे तो टॉस के लिए ज्यादा समय बच्छा नहीं है कहिने के दिखा जाये तो दोनों ही कप्तान जो दोस्तों यहाँ पर टॉस के लिए तयार हो चुके हैं अगर हम बात कर लेते दोस्तों यह रही इंग लाइन टीम की प्लेंग लाइवन जो की कहिने के अंदा खेल तो निजराएंगी और दोस्तों जितने भी तमाम लोग हमाई साथ जोड़ चुके सभी के सभी एक साथ मिलके जो दोस्तों श्त्रीम को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए है तो सब्स्राइब करके जो है दोस्तों बिल आइकन को दबाद जीगा ताकि आता जो है गाईस हमें नोटिविकेशन आज ओर हम आपको शॉट आउट डेप है पहाड़ी ऐआपका बहुत-बहुत शुकरिया हमां साथ जोड़र रहने के लिए बहुत-बहुत श्युकरिया सब्स्राइब करने के लिए पहाड़ी बाई और अगर दोस्तों अगर हम England के टीम की प्लेंग 11 के बारे में बात करें न तो England के टीम की तरफ से दोस्तों आपको आज के इस मुकाबले के अंदर जो है नमबर एक पर खेलते हुए आप एलेक सेल्स नज़राएंगे और वही पर अगर आप देखें तो आलेक सेल्स के साथ जो है दोस्तों आपको जो है जो है नज़राएंगे तो England के टीम की तरफ से आपको पारी की शुरुवात करते हुए जो है जो है आपको आपको आलेक सेल्स नज़राएंगे जो कि आपको आज के इस मुकाबले के अंदर जो है सलाम ही बलेबाजी में नजिराएंगे और अलेक्सेल्स और जॉश बटर ये दोनों ही बलेबाज ऐसे बलेबाज है कि अगर ये जो है न शुरू के ओवस में थोड़ी बहुत भी गिंदे खेल लेते हैं न और एक बाज जब ये दोनों ही बलेबाज सेट हो जाते हैं तो फिर भाई इंगलायन के टीम को रोखने से कोई नहीं रोख सकता और वही पर दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं नमबा तीन की तो नमबा तीन पर दोस्तों यहाँ पर आपको डेविड मलान नजिराएंगे वही करनाने में सफल हूपाते है वही पर दोस्तों अगर हम बात कर लेते है नमबा चार की तो और वही में बुमी काम में नजराने वाले नमबा चार पर कहलेंगे बैन फस्तों unrest Ryan गेन बाजी तो अच्छी कासी कर रहे है इस वक लेकिन बले बाजी से इनके रन नहीं निकल रहे है वही पर अगर हम बात कर लेते हैं नमबर पाँच की तो दोस्तों नमबर पाँच पर आपको आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए याँपे Harry Brook नज़राएंगे Harry Brook जो कि Middle Order को मझभूती देते हैं और गेने के दोस्तों आज के इस मुकाबले के अंदर आपके यहाँ पे की प्लेयर भी हो सकते है Harry Brook जो कि आपको जो है नमबर पांच पर यहाँ पे बल्ले बाजी करते होगे जो है नज़राएंगे Harry Brook वही पे दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं नमबर च्छे की तो नमबर च्छे पे दोस्तों यहाँ पे आपको मोहिन अली खेलते हों निज़राएंगे मोहिन अली की अगर हम बात करते हैं तो यह लेफ्ट हैंड बल्ले बाजी है और कहिने के दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर फैंसे टीम मनाते होंगे न तो आप जो है गाइस मोही नली को अपने टीम में जरूर से शामिल कीजिएगा क्योंकि दोस्तों यह आपको बले बाजी से भी अच्छे काई से पॉइंट दिलाएंगे और गेंबाजी से भी जो काम नजराएंगे जो कि यहाँ पर आपको राइट टाम ओवर दा विकेट से गेंबाजी करते होंगे आज के इस मुकाबले के अंदर यहाँ पर आप देखना है यहाँ पर आपको क्रिस वोक्स नजराएंगे दोस्तों इनकी जो गेंदाना शुरू के ओवर्स में काफी जड़ा गुमाई मिलती है मिलब काफी ज़़ा स्विंग देखने को मिलता है वह पर आप नमबर नौ पर देखें तो नमबर नौ पर दोस्तों यहाँ पर आपको आदिल राशित के हिलते नजराएंगे आदिल र प्लाश होती है न तब तब यहाँ पर कप्तान जौश बटलर जो है आदिल राशित के हाथ में गेंदामा देते हैं वही पर दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं नमबर दस की तो नमबर दस पर आपको रिसी टॉप ले जो है आज के इस मुकाबले के अंदर निजराएंगे रिसी टॉप ले जोगी यहाँ पर नमबर दस पर खेलते हो निजराएंगे और वही पर नमबर ग्यार आपर दिखा जाए तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर मार्क वोडर निजराएंगे तो गाईस यह जो है प्लेंग 11 रहने वाली इंगलाइंड के टीम की और अगर का जाए तो लोवर आडर में हैरी ब्रूक, मोहिन अली और सैम करन आपको नजराएंगे तो यह जो है दोस्तों ओवराल यहाँ पर प्रोबैबल प्लेंग 11 है एक दो बदलाव यहाँ पर हो सकते पीछ रिपोर्ट बताओ यहाँ पर एक भाई का कमेंट है तो पीछ रिपोर और अगर आप दोस्तों पीछ को देखे न तो पीछ बिलकुल यहाँ पर ही कड़क पीछ है और पीछ को अगर आप ध्यान से देखे तो यहाँ पर जो है न हलकी फुलकी घास मौझूद है और अगर यहाँ पर पीछ के अंदर घास मौझूद है तो इसका मतलब यह है कि बड़क पीछे साती में गार्स भी मौझूद है तो लगबग शुरू की ओवर्स में यहां पर खेलना मुश्किल होगा लेकिन जैसे जैसे गेंद पुरानी हो जाएगी वैसे वैसे बल्ले बाची करना मुश्किल मतलब आसान हो जाएगा और दोस्तों अगर हम बात कर लेते ह यहां पे टॉस जितने के बाद पहले गेंद बाची करना अच्छा रहता या फिर बल्ले बाची करना तो दोस्तों मैं आपको बताता चलू अभी तक जो है न इस मैदान के उपर जो कोई भी टीम टॉस को जितने के बाद पहले बल्ले बाची करती है उनके जितने के चांसे यहाँ पर 46% होती हैं और जो कोई भी टीम यहाँ पर टॉस को जितने के बाद पहले गेनबाची करती हैं उनके जितने के चांते से यहाँ पर 54% हो जाते हैं आपको याद होगा हाली में जब इंडिया पाकिस्तान का मैच भी खेला गया था इस मैदान के उपर तो इंडिया की टीम जो है न दोस्तों यहाँ पर रंस को चेस करते हो जितने और कईने कई आज भी जो है न जो कोई भी टीम यहाँ पर टॉस को जितने गी तो शायद आपको हो सकता है कि वो गेनबाची करते हो निजरा है और आप देखते हैं दोस्तों यहाँ पर टॉस कोई से टीम जितनी अगर आप देखा जाए तो यहाँ पर टॉस का समय जो हो चला है और दोस्तों आपको कहा लगता है यहाँ पर इंगलाइंड या फिर आर्लाइंड कोई से टीम जो है टॉस को जिदेगी अपने अपनी प्रेडिक्शन बता दिएगा कैप्टन किसको बनाए बैदे को कैप्टन वाइस कैप्टन जो है ग्रैंड लिख के टीम के मैं आपको टॉस के बाद ही बता दूगा और यहाँ पे काका साहिब गवाली जी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया बहुत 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 शुक्रिया और देखा जाये तो यहाँ पे हमारे साहता भिहार जी ने भी चैनल को सब्सक्राइब किया है और उमेश चौदरी जी ने भी यहाँ पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया बहुत बहुत शुक्रिया और दोस्तों दोस्तों लोग हमारी श्ट्रीम को देख रहे तो सभी के सभी दोस्तों एक साथ मिलके जो यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाद दीज इंग्लाइट के तरफ से जो है नहीं अगर आप देखे तो जोश बटलर जो है मैदान में आचुके है और दोस्तों मैं आपको टॉस के पहले बता दू अगर आप देखे न तो इंग्लाइट की जो टीम है ना दोस्तों पिछले पाँछ मुकाबले जो यहाँ पर continue जित कर रही है और वही पर आर्लाइंड की बात करें तो आर्लाइंड की जो टीम है पिछले 5 में से 3 मुकाबले हा रही है और 2 मुकाबले जिती है और इंग्लाइंड की जो टीम है न दोस्तों अभी तक इस मैधान के उपर और इस तूर्णामेट के अंदर unbitable रही है और warm-up matches के अंदर भी England के टिम को हराना मुश्किल था और वही पर दोस्तों पिछले 5 मुकाबले जो England के टिम ने खेली है 5 के 5 मुकाबले याफे continue जीती है और England के टिम को जो दोस्तों याफे हराना जो है मुश्किल है और चले दोस्तों आप चलते सिधा टॉर्स के अंदर और बता दो दोस्तों अ फ्रेश पीच फॉर दिस गेम और इट इस अ कपल अप इस्टीफ मैश तो इंडिया उसे पाकिस्तान गेम तो डाइमेंशन चेंज इस तो दोस्तों मैं आपको बता दू आज का जो मैच है मैलबरम क्रिकेट श्टेडियो में खेला जा रहा है जहापे इंडिया और पाकिस्तान का मैच खेला गया था लेकिन दोस्तों जो इस मैच के अंदर जो पिच का इस्तमाल किया जा रहा है न वो मतलब थोड़ी सी अलग पिच में खिला जा रहा है इंडिया पाकिस्तान का जो मैच है वो इस पिछ के उपर खिला गया था लेकिन जो इंगलाइंड और आरलाइंड का मैच है वो एक अलग पिछ पे खिला जाएगा और जो मतलब जब पिछ अलग इस्तिमाल होती है तो कहने हैं जो Grand की Dimensions हैं वो भी यहां पे Change हो जाती है मतलब जो Ground की लंबाई है वो भी Change हो जाती है इसी भी देखा जाए so आकाश वर्मा जी ने हमारे चैनल को से aspects किया तो बहुत बहुत शुक्रिया आकाश वर्मा जी आपका भी चैनल को यहाँ पे सबस्राइब करने के लिए और दोस्तों यहाँ पे जो इना चैनल को सबस्राइब करने के बाद अब बेल आइकन दबाना जरूरी है ताकि जब भी हम लाइब आए तो आपको जू है नोटिफिकेशन आ जाए साती में जो दोस्तो हमें नोटिविकेशन आ जाए और हम जो न दोस्तो यहापे आपको शॉट आउट दे पाए बटलर को कैप्टन बनाए जो हस्पिडल को कब तक बनाना ठीक है उमेश भई यह मैं समझा नहीं आप क्या कहरो मेरे कहल से आप करें क्या जोश बंदर क्याप्टन बनाना सही देगा वह एक बार जो न आप टॉस को उने देते क्योंकि देखा जाए तो टॉस कर समय अल्रेडी हो चुका है जाए तो दीपक दार जी जी ने भी चैनल को सब्सक्राइब किया है और लाइफ गेमिंग जी ने भी चैनल को सब्सक्राइब किया और काफी सारे लोग करें कि बाई कैप्टन वाइस कैप्टन किसको मना है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ जैसे ही यापे टॉस होगा उसके अगले जो है कुछी मिन्टो के बाद जो है मैं हमारी ग्रायन लिख के टीम को जो है आपको कैप्टन वाइस कैप्टन मनाद बता दूगा लेकिन पहले एक बार टॉस को जाने दीजिए टॉस के बार जो है कहिना कहीं गाइस मैं आपको कुछ बता पाऊगा अब देखना यहाँ पर दिलजब्स रहेगा इंग्लाइंड या फिर आर्लाइंड के टीम जो यहाँ पर टॉस को जितती है और कहीं है कि दोस्तों अगर आप देखे तो दोनों ही कप्तान जो है गाइस यहाँ पर मैदान में आ चुके हैं और दोनों ही कप्तान जो है न दोस्तों यहाँ पर मुस्कूरात ते हुँ निजरारे मतलब बहुत बड़ा मैच है आरलाइंड के टीम के लेकिन एक मुस्कूराहट जो है न यहाँ पे दोनों ही कप्ताने के कप्तानों के चैरे में देखने को मिल रही है किसी भी प्रकार की चिंता जो है न इनके चैरों से नजर नहीं आ रही है और चलिए गाईज हम कुछी समय दूर ह को जिती है अगर आप देखें तो कहिने के मुझे ऐसा लग रहा है कि जो आरलाइंड की कप्तान एंड्यू है ना उनके हाथ में जो है टॉस का सिक्का दिया हुआ तो चलिए दोस्तों टॉस के लिए दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में आ चुके है और आपस में यहाँ पे बादशीत करते हुआ नजरा रही है और कहीने के एगर दिखा चाहे तो यहाँ पे जो है टॉस का सिक्का जो है मेरे ख्याल से ही इंगलैंड की कप्तान जोश बटलर के हाथ में तो दोस्तों बता दू यहाँ पे जो टॉस का सिक्का है वो यहाँ पे जोश बटलर के हाथ में है और दोस्तों जोश बटलर ने यहाँ पे सिक्के को उच्छाला है आर्लैंड के कफ्तान अंड्रू ने यहाँ पे हैड का कॉल दिया है और दोस्तों अगर आप यहाँ पे देख आप यहाँ पे देखते हैं इंगलाइंड की टीम जो है टॉस जितने के बाद पहले बल्ले बाची लेती है यहाँ फिर गेंबाची लेती है आपको गलता है इस इंगलाइंड की टीम यहाँ पे टॉस को जितने के बाद क्या पहले गेंबाची करने का निड़न लेगी या फि दोस्तों साड़े चार सो लोग हमारे श्रीम को देख रहे हैं और हमाई दोस्तों सिष्टी एट थाउदन फूर फिप्टी सब्स्राइब अने वाले हैं तो सभी के सभी दोस्तों एक साथ मिल के यहां पर जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा द चांसे जो यहाँ पे 46 प्रतिश्य दोते हैं और जो कोई भी टिम दोस्तों यहाँ पे टॉस को जितने के बाद पहले गेनबाची करती है उनके जितने के चांसे जो यहाँ पे 54 प्रतिश्य दो जाते हैं लगबग दोस्तों यहाँ पे टॉस जितने के बाद पहले चीम जादा मुकाबले नहीं जीती है जितने मुकामले जो है टॉर जितने के बाद गेंबाजी करने वाले टीम ने जीती है और यहां पर दिखा जाये तो राहूल रौच केरे की इंगलाइड की टीम जो है पहले बैटिंग करेंगी तो दोस्तों मैं आपको बताता चलू यहा पर अगर आप देखे न तो इंगलाइड की जो टीम है पिछले पांच मुकामले यहां पर कंटीनियो जीत कर आई है और कहने के यहां पर इंगलाइड के टीम के जो है जीतने के चाहते हैं यहां पर काफी ज़्यादा है और दोस्तों मैं आपको टॉस की बारे में पाला था जहां पर अगर आप देखे तो आर्टलाइड के कफ्तान आंड्रियू ने जो है दोस्तों यहां पर हैड का कॉल दिया था लेकिन अगर आप टॉस में देखे तो टॉस में जो यहां पर टैल आया है मतलब टॉस जीत लिया है यहां पर इंगलाइड की टीम ने और परेखते हैं यहां पर inglient की यहां पर टौस को जीत लही है लेकिन टौस को जटने के बाद यहां पर किया देखतें या पर पिर बल्ले बाजी करने का निड्न लिया जाता है यह देखना कई ने कई यहां पर लाजमी रहएगा आपको अ वह न्या πर dit अच चलिए दोस्तों मैं आपको बताता चलू यहाँ पर जो इंगलाइंड की टीम ने टॉस को जीता है और टॉस को जीतने के बाद क्या लिया है भाई यहाँ पर तो भाई सिधा राफरी के साथ बातचीत ही हो रही है और इसी के साथ देखा जाए तो गाइस हारिश वासनिक जी ने भी हमारे चैनल को सब्स्राइब किया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया और गाइस आप लोग बाद निचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिए आपको कह लगता है इंगलाइंड ने टॉस जीतने के बाद क्या लिया होगा तो दोस्तों मैं आपको बता दू ज जिसने के बाद यहां पे गेंद बाजी करने का निडन लिया है और आज के इस मुकाबले के अंदर दोस्तों आपको पहले बले बाजी करते हुए आर लाइंड के टीम नजराने मली हैं और इसी भी दिकर जाये तो पंकोज दियोलिया जी ने भी हमारे चैनल को कि हैं और दोस्तों अभी चलते हैं हमारी गरान लिग के कैप्टन को बाज़ी तरह और जिते भी गईश तमाम लोगमारे चिरीम में आ चुक हैं सभी के सभी दोस्तों एकसात मिलके जो ऐस श्ट्रीम को यहां पर लाइक कर दीजिए चैनल पर नए है तो सब्स्राइब करके जो है फिल आइकन को दबा दिशीगा और दोस्तो अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर playing 11 के बारे में दोनोई टीमों की आज की इस मुकाबले के अंदर तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते innyland की team की playing 11 के अंदर तो innyland की team के अंदर जो गरी सबसे पहले जो बलेबाच है वो यहांपे है जौश बटलर और जौश बटलर के साथ अगर आप देखे तो यहाँपे दोस्तों जो है नए आपको अलेक्सिल्स नजणाएंगे जो कि यहाँपे आपको पारी की शुरुवात करते हो नजराएंगे तो England की टीम के तरफ से दोस्तों जो सलामी बल्ले बाची है वो यहाँ पे करेंगे जॉश बटलर और जॉश बटलर के साथ जो है न दोस्तों यहाँ पे आपको Alex Hills नजराएंगे जो कि आपको England की टीम के तरफ से यहाँ पे सलामी बल्ले बाची में जो है न आज के इस मुकाबले के अंदर जो है आपको नजराने वाले है वोई पे दोस्तों अगर हम बात कर लेते है नमबर 3 की तो आपको आज के इस मुकाबले के अंदर England की ओरते हैं नमबर तीन पर खेलते हुए आपे डेविड मलान न जराएंगे, डेविड मलान जो की T20 के एक बहुत ही शांदार बल्ले बाज है, लगबग 52 अंतर अश्ट्रिय मुगाबलो का इनके बाद सानुबव है, वही पे दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं नमबर चार की, तो नमबर चार कारद भी बल्ले बाज ही नहीं जराएंगे, वही पे द construc अगर आप देखें तो दोस्तों अगर आपको नमबर पांच के एक लिए भी लेक श्ट्वन काफी बल्ले बाज है और पिछले कुछ समय से काफी शांदार बल्ले बाज ही कर रूब है अगर आप जो है गाइस, जो है ना, नमबर पाँच पर खेलते हुए आज के इस मुगाबले के अंदर जो है, लियम लिविश्टोन न जराएंगे, जो कि नमबर पाँच पर बल्ले बाची करते हुआँए ज़राएंगे, वही पे दोस्तोच हम बात कर लेते हैं, नमबर चे की, तो आपको सांम करन खेलते हो निजव हैंगे आज खेलते हुए के आपको सायम करन हमे जमतिक्राइगे आजी के साथ साथ बल्ले बाजी भी करना चानते हैं नमबर आठ पे खेलते हुए दोस्तो यहां पर आपको को मुगावले के अंदर अगर आप देखे तो यहां पर क्रिस वोक्स मौद्शूद ांदर और Chris Wokes जो है न दोस्तों आपको आज के इस मुकामले के अंदर जो है नमबर नौ पर जो है खेलते होगे नजराएंगे नमबर दस पर अगर आप देखें तो नमबर दस पर जो है दोस्तों यहाँ पर आदिल राशिद मौजूद है और नमबर 11 पे अगर आप देखे तो दोस्तों यहाँ पे Mark Wood जो है मौजूद रहने वाले है तो दोस्तों यह जो है न ओवरॉल यहापे प्लेइंग 11 इंगलाइंड की टीम की जहापे अगर आप देखे तो इंगलाइंड की टीम के पास लगबग नमबर 8 तक यहापे बल्लेबाची मौझूद है आपको देखा जाए तो जौश बटलर जौश बटलर के साथ ता जो है आपको जो है अलेक सेल्स जो है पादी की शुरुबात करते हो नजराएंगे नमबर 3 पर मौझूद है डेविड मलान नमबर 4 पे है बैन श्टोक्स नमबर 5 पे खेलते होए आपको है हैरी ब्रूक नजराएंगे नमबर 6 पे खेलते होए आपको मोही नली नजराएंगे नम पर 11 पर जो आ मार्क वूड तो यह जो दोस्तों इंगलाइन के टिम की प्लेंग 11 और अगर आप इंगलाइन की टिम को प्लेंग 11 को देखें न तो इंगलाइन के टिम के पास जो है न गेंगबाजी में बहुत ज़याता गहरा है आपे सैंकरन, क्रीश वुक्स, आडिल्राशि और मार्क वुड यह जो ने इनके चार में गेनबाज हैं और पांचवे गेनबाज के विकल्प में इनके पास मौजूद है लियम लिग में श्टोन बैन श्टोक्स है छटे गेनबाज के विकल्प में और सांतवे गेनबाज के विकल्प में देखा जाये तो यहाँ पे मोही बृलबरिन जो है आपको सलामी बले बाजी में नाचरांगे नमबा दो पे खेलते हुए है आपको आजग्ajक मुकाबले के अंदर पॉलिश्टेलिक नाचरांगे नमबा तिन पे खेलेंगे लाुरनट टकर चार पे खेलते हुए हैरी टैक्तौर नाचटांगे पांच पे ख साथ पे खेलते हुए आपको जो आजब आए यहां अंध़ नौमर चू हरे उक हैं अम Alors हैंस कोने वाल यहीं कुमर भाई बयुकूरोग बोलों आप काफी समय से में को बोल रहें थो है मैं आपके स्वाल के जवाब देता हूँ और साचीत खान का सवाल है कि भाई टॉस कोन जीता है तो मैं आपको बता दू दोस्तों यहाँ पे जब टॉस का तिक्का उचाला गया तो इंगलाइंड के कफ्तान जो है जॉश बटलर यहाँ पे मैदान में आया थे आरलाइंड के कफ्तान जोश बटलर के हाथ में और जोश बटलर ने जो है दोस्तों यहाँ पे तॉस के सिक्के को उच्छाला और अगर आप देखें तो यहाँ पे जो है न दोस्तों आरलाइंड के कफ्तान ने यहाँ पे लेकिन आप देखे तो यहाँ पर ढाया है अरटल मतलब है जो दिए और अधर देखे तो दोस्तों ड्म के टीम ज़ीतने के बाद याँ पर फैसला किया है घेंड बाजी करने का और आज की मुकाबले के अनदर अगर आप देखे तो आपको दो है गाईज यहापे इंगलाइड के टीम ने टॉस को जितने के बाद ही आपे पहले गेंद बाची करने का निर्न लिया है और आर्लैंड की जो टीम है दोस्तों आज के इस मुकाबले के अंदर आपको पहले बल्ले बाची करते हुए जो है नजर आएंगी बाई यह मेरा नया फोन है अब दोस्तों आगर मैं आपको इंगलाइड के टीम के खांस पार बताओं तो गाईज यह देखके आप भी शौक हो जाओंगे अगर आप इंगलाइड टीम के बारे में देखे न तो इंगलाइड की टीम ने गाईज करें आर्लाइड के टीम की तो अगर आप देखे जाए तो गाई आर्लाइड की जो टीम है ना पिछले पांच में से जो है तीन मुकाबले हारी है और दो मुकाबले के अंदर जो है जीती है और अगर आप देखे तो कहें है कि यहाँ पर दोस्तो इंगलाइट के टीम के जितने की चांसे जो है ना मुझे काफी ज़ादा लग रहे हैं और दोस्तो अगर मैं बता दू यहाँ वेधर कंडिशन्स के बारे में क्या यहाँ पर दोस्तो आज के इस मुकाबले के अंदर और उसी से मैदान के उपल जो है न आज का ये इंगलाइंड और आरलाइंड का जो है मैच के ला जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दू अगर आप पीछ के बारे में देखे न तो मैं आपको बता दू दोस्तों यहां की जो पीछ न बहुत दिता कलक है और साती में जो है यहां पे पीछ में हलकी हलकी घास मौचुद हैं और आपने जब गईज इंडिया पाकिस्तान का मैच भी देखा अगर तो आपको पता होगा कि शुरू के ओवस में यहां पर बल्लेबाची करने मुश्किल होता है यू कहूं तो जब यहां पे गेंद नया होता है तब यहां पे बल्लेबाची करना मुश्किल होता है लेकिन गेंद जो है जैसी पुरानी हो जाती है वैसी दोस्तो यहाँ पर बल्लेबाची करना असान हो जाती है और आपने देखा होगा कि जब इंडिया पाकिस्तान का मैच किला गया था इस मैदान के उपर तो इंडिया के टीम जो है दोस्तों यहाँ पर रन को चेस करते हुए जीती थी तो कहने हैं कि यहाँ पर अगर आगलाइन के टीम पहले बल्लेबाची कर रही है तो इंडियाइन के टीम के पास इतनी हार डेटिंग बल्लेबाची मौझूद है कि वो जो है न यहाँ पर रन को चेस कर लिती है अब दोस्तो यहाँ पे पिछ रिपोर्ट के बारे बात ही हो ली तो मैं आपको बता दू दोस्तो यहाँ पे जो है न अभी तक अगर आप देखे तो लगबक जो है इस मैदान के उपर अगर आप देखे तो लगबक जो है दोस्तो तेरा मुकाबले खेले गए हैं और तेरा मे जितने के बाद पहले बल्लेबाजी करती है उनके जितने के चांसे यहाँ पर 54 प्रतिशत हो जाते मतलब दोस्तों ज्यादा तर जो मुकाबले है ना इस मैदान के उपर तौर जितने के बाद गेनबाजी करने वाले टीम ने जितनी है पिछ रिपोर्ट मनें आपको बता दिय हूँ अगर आपको कुछ भी और पुछ नौ तो आप पूछ रखते हूं बहई पाक को गोली से डर नहीं लगता है कोली से लगता है बिल्कुल सही का आपने कोली की टोली जिन्दावाद और क्या लगता है दोस्तों यहां पर जो इंगलाएंड और आर्लेंड के अंदर किस तो इस टीम को जो है, सपोर्ट कर रो, यहाँ पर जो दूस्तोर अपनी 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 प्रेदिक्शन यहाँ बता दिएगा, कई ना कि आप देखें, तो काफी ज़्यादा जो इंप्धाइन्ट मुकाबला है आज का, काज करके लिए जो देखाजार तो आरलायइन के लिए, आर्लाइंट के टीम के लिए तो भाई बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है आज का मैच और आप देते कौन से टीम जो इस मुकाबले को जितती है और दोस्तो अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पिछ रिपोर्ट के बारे में मतलब दोस्तो जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले बलेबाजी करती है लगबग 142 रन के आसपार बनाती है और जो कोई भी टीम दोस्तो दूसरे पारी के अंदर बलेबाजी करती है वो लगबग 126 रन बनाती है बात कर लेते हैं दोसको पिछ के हाइश टोटल के बारे में तो पिछ का जो हाइश टोटल है वो है 184 का मतलब दोस्तों अगर आप देखे न तो मतलब अभी तक इस मैदान के उपर दोस्तों 184 रन से ज़्यादा रन यहाँ पे पहली पारी के अंदर बने नहीं है अगर यहाँ पे दोस्तों अमलब आरलाइंड की टीम जो है पहले बलेबाजी करते हो है 184 रन से ज़्यादा रन बना लेती है तो एक नया रिकॉर्ड जो है इस पिछ के उपर बन जाएगा और वही पे दोस्तों बात कर लेते हैं इस पिछ के हाईश रन चेस की तो दोस्तों इस पिछ का जो हाईश रन चेस है वो है 172 का दोस्तों मैं आपको बता दू अभी तक जो है इस मैदान के उपर 172 रनों से ज़्यादा रन यहाँ पे चेस नहीं हुए है 172 रनों से ज़ादा रन दोस्तों यहाँ पे चेस नहीं हुए है मतलब दोस्तों अगर आप देखे न तो अगर यहाँ पे पहले बल्लेबाची करते हुए है आर्लाइंड की टीम 160 से 180 रन बना लेती है तो उनके जितने के चासे से यहाँ पे काफी ज़्यादा हो जाते है और एक भाई का सवाला है कि यहाँ पे गैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाए तो मैं आपको बता दो तो भाई देखो मैंने जो है न ग्राइंड लिक के अंदर कैप्टन मनाया है मार्क वुड को और वाइस कैप्टन मनाया है जौश बटलर को तो गाईस देखो मैं कहिने कि यहाँ पे थोड़ा सा रिक्स ले रहा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा मैसूस हो रहा है कि जब आर्लाइन के टीम बल्ले बाजी करने के लिए आएंगी तो शुरू के ओबस में इस मैदान के ओपर काफी ज़्यादा स्विंग होती है और मार्क वुड पिछले काफी समय से अच्छी गेन बाजी कर रहे हैं और मार्क वुड की ज़ो गेंद है वो स्विंग होंगी इसी वज़े से मुझे लग रहा है कि मार्क वुड जो है आज के इस मुकाबले के अंदर तीन से चार विकेट निकाल सकते है और उसी के चलते जो है कर दोस्तों मैंने आज के इस मुकाबले के अंदर गरायन लिख के अंदर Captain मनाया है Mark Wood को और Vice Captain मनाया है मैंने Josh Butler को तो कहिने कि दोस्तों अगर आपको भी थोड़ा बहुत तरीक्स लेना है तो आप जो है दोस्तों Captain जो है यहाँ पर बना लिजएगा Mark Wood को और Vice Captain के तौर पर जो है आप यहाँ पर Josh Butler को बना सकते हूं बाकी guys यह आपके उपर रखिए आपको जो है Captain किसको बनाना है और सांती में जो है Vice Captain यहाँ पर किसको बनाना है और guys आप लोग जो है अपनी अपनी prediction मता देगा आप जो इस मुकाबले के अंदर किस टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो इंगलाइन के टीम को या फिर आरलाइन के टीम को बाई इंगलाइन के फिल्डिंग है बिलकुल आपने सही किया सही बुला इंगलाइन की फिल्डिंग है और Mark Wood जो है आपको पहले गेन बाची करते हो निजराएंगे और आरलाइन के टीम बले बाची करेंगी और शुरू के होवत में जो गाइस मैलवर्म क्रिकेट ग्राउंड में जो गेंड दस्विंग होती है और अमेजिंग पिच्चर इफेट भाई का सवाल आ था कि कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बताया तो भाई मेंने कैप्टन तो यहां पे मार्क वुड को बनाया हूँ और वाइस कैप्टन के दौर पै अगर आप देखे तो भाई मैने यहां पे जो जो टोश बडलर को बनाया हूँ और अगर आपको कुछ भी सवाल पुछना तो आप फटा फट पुछ लीजिये यो कि मैच के बाद माईक का मुश्किल होती है आपको बता ही है और अगर हम बात करेंगे गाइस यहां पर इंगलैंड की प्लेंग 11 तो भाई बहुत ही बवाल है अगर दोस्तों मैं आपको प्रसनली बताऊना तो मुझे सबसे जान्दा जो है ना श्ट्रॉंग बलेबाजी अगर किसी टीम की लगती है इस वर्ल्ल कप के अंदर तो वो है सबसे पहले भारत की और भारत के बाद मुझे लगती इंगलैंड की उसके बाद लगती ऑस्ट्रेलिया की अगर England के टीम के गरम प्लेइंग 11 के बार忙 है अज के इस मुकाबले के अंदर दोस्तों England के टीम के दोस्तों प्लेइंग 11 में जो ना सबसे पहले बल्लेबाज यह और आपको Josh Butler आपको इस मुकाबले के अंदर नजराएंगे देखा जाए तो जॉज बडलर के साथ में आपको अलेक्स सिल्स नज़राएंगे जो कि इंग्लैंड की टेम की तरफ से आपको सलावी बले बाची में नज़राएंगे भाई आदिल राशित को भी क्रिकेट मिलेगा और आपने जो इस मैच में देखा होगा कि वहाँ पे जो ना इस पीनस को उत्ती ज़्यादा विकेट और मदद मिली नहीं थी और कहने की मेरे कहलते आदिल राशित को आप अपने टीम में लेज रखते हो लेकिन आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों ही जो ना आदिल राशित को आपे नहीं बनाना है तो कि यार तिम्पल थी बात है जब भाई इंडिया पाकिस्तान के मैच के अंदर इस पीनस को विकेट नहीं मिली है तो फिर भाई आज के इस मुकाबले के अंदर तो विकेट मिलने के चांसे जो है ना बहुत ही अदर मुझे कम लग रहे हैं तो आदिल राशित is not a good choice for your Grand League Captain और वाइस कैप्टन बाकि आपकी अपनी चोईसे मेरे भाई आपको बनाना है तो आप बना सकते हो Sam Karan को Captain करो बाई दिखो Sam Karan के उपर मुझे भरोसा नहीं है Sam Karan के उपर मुझे भरोसा नहीं है Sam Karan से ज्यादा अच्छा है बाई मैं Grand League के अंदर जो है Mark Wood को Captain मनाने में prefer करूँगा और वही पर दोस्तों अगर हम बाहत कर लेते हैं इंगलाइन के टीम की सलामी बलेबाची में तो इंगलाइन की तरफ से दोस्तों जो है आपको जो है जो आज के इस मुकाबले के अंदर जो है दोस्तों यहाँ आपर आपको डेविड मलान नजराने माले अगर दोस्तों हम देविड मलान की बात के तो गाई यह जो बल्ले बाज है न बहुत ही धाकर बल्ले बाज है और अगर यह बल्ले बाज अगर शुरू के ओवर्स में भी जो दोस्तों खेल जाता है तो फिर भाई यहां पर इंगलाइन की टीम को एक बड़े टोटल में अगरसर होते हुए कोई नहीं रोख सकता यह बहुत ही शांदार बल्ले बाज है यह दोस्तो देविड मलान और डेविड मलान भी दोस्तो आपको आझके मुकाबले चएंदर नमबर सीन पर खेलते हैं गयाच करें तो 2 निष्टोग जो है दोस्तों गेनबाजी के साथ साथ यहाँ पे बल्लेबाजी करना भी जानते पिछले कुछ समय से देखे तो बैन इष्टोग सी गाई स्काली जो है यहाँ पे गेनबाजी अच्छी औरी बल्लेबाजी से इन के रन नहीं निकल रहे है और आज के इस वहरे पे नमबर 6 कि अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाप पे नमबर 6 पे आपको आज के इस मुखाबले के अंदर दोस्तों मोहिन अली यहाप नजराएंगे वही पर दौस्तो बात कर लेते हैं नमबर साथ की तो नमबर साथ पर है अदर होसाम देंगे स्टोन नमबर आट पर आप करन करन sim करन महजूद cuc नमबर नौ पर यहां पर क्रिस वोक्स हैं नमबर दस पर आदिल राशीद और नमबर गयारा पर दोस्तों जो है मार्क वुड मौजिद है तो कुल मिला करके दोस्तों यह जो है ना इंगलाइन के टीम की यहां पर प्लेइंग 11 है आज के इस मुकाबले के अंदर और लिए जीतने में क्याबद होती है आपको के लगता है किस कोण सी टीम जो है इस मुकाबले को जिते कि आप लोग अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दिएगा और दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दू एक कहने के थोड़ी सी एक बुरी खबर आई है मेरे पास में जो कि मैं आपको बताना चाहूंगा तो दोस्तों यहां पर जो मैच शुरू होने वा सा जुड़ी है पाकिस्तान वसे इंडिया का दुबारा कब होगा भाई अभी तो बहुत टाइम है सैम करन को कैप्टन करो भाई देखते हैं सूरज सिंग करें कि इंगलाइंड के टीम जो इस मुकाबले को जिते की बाई देखते हैं इंगलाइंड या फिर आर्लाइंड को उसे टीम जो इस मुकाबले को जिते हैं कि आज क्या मैं जो काफ़ी इंपॉटंट है आर्लाइंड की नजरे सेगर हम देखे तो और दोस्तों अगर आप देखे न को इंगलाइंड के टीम जो जीतने के चांसे मुझे प्रस्णलई काफी ज्यादा लग रहे हैं अगर आप दोस्तो देखे न तो England और Ireland के टीम ने ने का इस अगर आप देखे न तो yagland के टीम ने जो दोस्तों पिछले पांच मुकाबले खेली है ना पांच के पांच मुकाबले जो हैं झातीन जीत कर ज़ो हैं दोस्तो गाइस यहां पर पहुचिए England के कें लाइंद के टीम की तो और लाइनट की जो टीम धोस्तों पिछले Eh पांच में से थीन मुकावले यहाँ पें जीती और दो मुकावले यहां पे हारी है तो दोस्तों ज़ाधा तर जो मुकावले टीम हैं पए इन یہ का कि अवर कहीं आज के भी इस मुगाबले को जो है न मुझे प्रस्नी लगता है कि बाई इंगलाइंड के टीम ही जीतेगी और ग्राइन लिग के अंदर मैंने कैप्टन मनाया है मार्क वूड को और वाइस कैप्टन मैंने यहां पर यहां पर रख सकते हैं बाई बागी सब्सक्राइब अलग अलग चॉइस होती है मुझे जो सही लगा मैंने वो किया है मार्क वूड को मिकेट मिलेगा बिल्कुल बाई मिलेगा तो जिस कड़क पीछे हलकी फुलकी यहाँ पे घास भी मौझूद है और जब भी दोस्तों यहाँ पे घास मौझूद होती ना तो यहाँ पे तेज गेंबाजो को काफी जदा मुदत मिलती है और शुरू के ओवस में जो गेंद है स्विंग काफी जदा है क्या वाइस कैप्टन किसको को बना सकते हैं वाइस कैप्टन आप जो जरू में बनाया है मारक वुड को और जरले दोस्तों यहाँ पे दिखा चाये तो प्लेयर्स और juid कि अजली के लोंका दोस्तों 9 के लिए और दोस्तों दोस्तों में आप शुरू होने वाला है। उस पर अगर आप देखें दोस्तों तो अभी तक जो यह नुस्त मैदान के उपर 30 मुकाबले खेले जा चुकünüz और तेरा में से जो है न दोस्तो छे मुकाबले पहले बैटिंग करने वाले टीम ने जिती है और साथ मुकाबले जो है दोस्तो पहले गेंद बाची करने वाले टीम ने जिती है मतलब दोस्तो अगर आप देखे न तो जादा मुकाबले जो है न इस मैदान के उपर पहले गेंद 4% होते हैं और जो कईवे टीम टॉल जितने के बाद यहाँ पहले बलेबाजी करती हैं उनके जितने के चांसे जो है यहाँ पे 40-60% होते हैं और एक भाई का कमेंट है कि भाई रोईत के साथ विराट ओपन करे तो मज़ा है भाई जो चल रहा चलने जो इंगलाइंट के टीम जितने की भाई मुझे भी लग रहा है कि इंगलाइंट के टीम जितने की इसी भी दिखा जाए तो बबलू रावाजी ने चैनल को सब्स्राइब किया है ओम कुमार जी ने यहाँ पे चैनल को सब्स्राइब किया साती में देखा जाए तो सूरज सिंग जी ने भी यहाँ पे चैनल को सब्स्राइब किया है और जितने भी लोग दोस्तों यहाँ पे चैनल को सब्स्राइब करते हैं चैनल को सब्स्राइब करने के बाद दोस्तों जो है बेल आइकन को यहाँ पे दबा दि सुछ लिए मुकाबला शुरू होने के पहले दोस्तों जो आप लोग के सारे सवालों कर आप जवाब देदूगा और अब देखते हैं क्यों से टीम जो मुकाबले को जित्ती को चलिए दोस्तों यहाँ पर अगर आप फिल चुका है मतलब जोग मैंच है वह शुरू हो गा ठीक है यह थे नाशनल आंटम फी खत्म हो चुका है मतलब drought है मतलब dremlin होlaus मैदान यह मतलब लीडानिका इंतरा में चुक्ड़ रहा है मैदान को जो है सुकाने का यहां पर कारेकरम चल रहा है झाल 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 यस नहाँ नहार्णा, फब दोगार्णा, उड़ार्णा कर दो प्लाइटने दो से यह राफ अचाज। यह फिरो पजाँ जिए अब कर दो चाती है कि वहां luckily कि नteilung में है राजक लग लगर के लग के लग दो समय हैं वेद्वेंग जाओेदे कि वीलिए जिसता है जेलिए जाओे पाओेद इसे जाओेद बना जाओेदा है कि जेलिए जाओे पीलिए प्याओेदा है लाड़ का ज्रील कि और दोस्तों अगर आप कई ना के देखे ना तो मुगावला जो है अभी तक कि यहां पे शुरू हो जाना चीह था लेकिन दोस्तों अभी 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 जास्ट एक अपदेट आईए मैं आपको बता दू अब जो ए दोस्तों जो है ना लगबग यहां पे 945 को शुरू हो ग कहते हैं और उसा बंदी उसी बंदी वांदी की कारण आप देखे न तो यहां पर जो ना गाइस ग्राउंड जो है गिला ओच गया अला कि उत्ते जोड़ के यहां पर बारिश नहीं आए थी एकदम हलकी हलकी जो है बुंदा बांदी से आये थी लेकिन उस बुंदा बांदी क कारणude है पूरा पूरा जो ग्राउंड है वहां पे गीला हो गया और उसी ग्राउंड को जो ने इस वक्त हम सुका जा रहा है और कहना कि घूर मैं जय काफी जल्दी शुरू होता ओने जरा कुछी समय है यां फे बस्चा हुआ है मुकाबले को शुरू होने के लिए अब यहाँ पर मुकाबला शुरू हो जाए उसके पहले दोस्तों मैं आपको बता दू यहाँ पर जो है न आर्लैंड की टीम जो है आपको आज के इस मुकाबले के अंदर पहले बल्लेबाची करते हो निज़राएंगी और हम बात कलते दोस्तों आर्लैंड की टीम की प्लेंग 11 के बारे में तो दोस्तों आपको आर्लैंड की टीम की तरफ से आपको सलामी बल्लेबाची में जो है आंड्रियू नज़राएंगे आंड्रियू जो की टीम की कपतान है आर्लैंड की वही पे देखा जाए तो आपको नमबर दो पर खेलते होए पॉल श्ट्रिंग नजराएंगे जो की नमबर दो पर खेलेंगे आज के इस मुकाबले के अंदर वही पर नमबर तीन पर देखा जाए तो नमबर तीन पर यहाँ पर खेलते होए लॉरकन टकर नजराएंगे आज के इस मुकाबले के अंदर जो कि आपको जो है नमबर तीन पर खेलते होने जराएंगे नमबर चार पे अगर आप देखें तो नमबर चार पे यहाँ पे हरी टक्टर मौझूद हैं जो कि नमबर चार पे यहाँ पे बल्लेबाची करते हुए जो आपको नज़राएगे थे तो नबर पाँच पर आपको कर्टि 70 जोर्ड चराएंगे शाथ पर खेलते हुए आपको ग्राइट डिलानी आठ पर खेलते हुए मार्क एडर नौ पे खेलते हुए देखा जाए तो फिन हेंड मौशुद हैं दस पे खेलते हुए बैरी माकैर्टी और नमबर ग्रापे ज जो दोस्तो जो शुआ लेटल जो हैं आपको खेलते हो निचराएंगे तो ओवरॉल दिखा जाए तो दोस्तों यह ना आर्लाइंड की टीम की प्लेंग लाइवन रने वाली हैं तो यह भी दोस्तों बात कर लेते हैं इंग्लाइंड की टीम की तरफ से जो हैं सबसे पहले मैं आपको बताता चलो जब हैं पर तॉस का तिक का उच्छाला गया तो तॉस के समय जो यहां पर दोनों क मैंदान वी आयता यहां पर देखें डौनींड की कप्तान जौश बदार और जो एंठ्रीव मैंदान वी उपर तो को चीता और टॉस को चितने के बाद जो है दोस्तों गेन बाची करने का निर्ण लिया जिसके चलते जो है पहले बल्ले बाची करते हुए आर्लाइंट के टीम निजराएंगी जहाप अगर आप देखे तो आपको जो है नमबर एक पर खेलते हुए इंगलाइंट के टीम की द जोन आट पे है सैम करन नौ पे है क्रिश्ट वोक्स दस पर मौचुद है यहां पर आदिल राशित और नमबर ग्यारा पे है मार्क वुड तो यह जो है न दोस्तों यहां पर ओवरॉल यहां पर प्लेइंग 11 है आज के इस मुकावले के अंदर अब देखना यहां पर लाज यहां यहां यदल आज के अबर ग्हां यहां यहां यु युडद के अऴ। यहां यहां परोख खिम एंपतakapने हैं हुआ हाओ एफिए एफिए एफ एफिए ऑफ ब जैनल झाल झाल य हैंक, झाल, यो बादा के कारा है। यहाण, okeज। हम वह पर भाफ उतो पेख दो हम वाइज़ वी अबादज कुछा बढ़ा है गपकशोरी... एककुली की यह दूरी जढा है यह लेपाल एककूब एकुली लो यह किसो मि खक के लाह समय कर दो कर दो कर दो कि कर दो Do कर दो यप यप य度 जए जए सुमार यजज कि anne कि यज यज म अ अरह बोझे gehtने का है बड़के है अर्पटर उर्प सकतव कर दो ओलाव दो के थे यूझी। मैअने ही और है। झाइब जने झाव ए्रीज कि वारे टारेन थाद रांग 11ड, उ्रीज वारेन प्रीज कि रहा हुव जॉबसीत वारेने वारेने मेंहां साथ हुआ है ले।र हुआ है हुआ हुआ है हुआ है झाल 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 कीपर! कीपरिग! कीपरिएकर लौराओ कीपरीव भीक्रीप कीपरिएकरीश कीपरिग फौरिएकरीश कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो यज जार दो सकता है बादक आपी में सकाल अजया है हैं-ई अजय अपनक तक्रेष्ट अजय अजय ऑनक्रेष्ट अजय स्वाइं अजय अजय झाल झाल टो प्रॉब और लॉब रखिए दो बाइब से लोगा है कि एक जाद τον हे Ge wanna good लाद दोत गया है कि एक टीर kalo शेक रख जाद ़ाद पनाद आ कि लाद उक कि यूज सकति अग्राव जय कि अग्राव सर्फिए निज तेडने रखने कि अग्राव हो बड़ हो! लगको! ले लुटा हो! कि लाम सिए ब我也 बहु करे, डोलिंगा नोगग बहु कि ले कि ले रच लुड वामि नुड, बहु कि ले बहु कि ले दिस लेक कि अजार अगार लुट कि अजार लुटार लुट किया वर्यूज़ अगार लुट हो लुट हांग! युट झाल झाल कि यह प्यूब और अफ हुआई हुआ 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 है यह हुआ हुआ है कर दो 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 कर खर चाल के एंचू छूझा हैंतो को जादे लुब है। किस्टेदी किसOC एंसाइ सब्सक्राइब कि लिए समीं कर दो दो अगा है पाल भूल पाल प्रूबक्त जहाँ है वी आहाँ भाल भूल तर देख rotated कर देख देख कि हिario, एडी एं aktी आ, बप कि अ आता है जा – अ क्याकिख भर देखा दुट वाइ दे वाइ दे वाइ दे प्रतकर थे जो जो झातले जो और वहने हम है तर याज़ कर दोच्ट क्रदद बसक्ताब जातले जातले पक्ताब बामब झाल एका बसे नाष्म एट एट एप एट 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 कर दो टो ड्टाम आपर नापने को अंध जगारा था करे गए इसंदोर आपक जदोराद से करे लुडड़ एक करेंदय कर दूर आपक जगार इस से शपक जड़ एक करेंदय है गुऩ कि अवाराह नह थाल कि अवाराह इंदरगारी अवारी मततनी मततनी और यास्टे हैं आहाइजंग याइज कर दो कर दोने कर दो, और है PP results कर दो बडाओा,ंग हुआ हुआहां क कर दे दो देट कर देगे nggak breek, मैंा अटएवां का दोला'm कर दोड़तल क अजैंज घाna कि झान गतने invites प्रफ्ट बड़ बडिए लग कर दो लुज ऑई रगार लुज है, लुज है लुज हैं लुज हैं अजक प्रॉड़ प्रपक। सबस्टेश 2500 भावबकर अतकर促ग सुषर कहा नएफंज मुड़कर है अप्टाएगाग् ये रदे प्योनी आज करेसे आजाए ये येसे आजार से तुट है ये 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 सकता है. के यहां दोयु ओर दो कि अभूम प्रेखश कि अइहा, आज आजआटे से हेगाइ अजब पार बार आजआगा इंग आज़गा आज़ीन कि अर्भी प्लीज़ कम के अला है अज़ी प्लीज़ करेश तो गरोग और रंद से अंग याओ झाल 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 करते हैं.. यह जुकर कि अपोचा इए त तो कि नहुड़ खी टे पो rod बहुड़ पियर दो कि झालु़ गलु़ हुआ रहा है डप बनाज दोग्ख कि जुट एक साहर। यप ये जिए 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 कनानल कि जरे practitioner कि अज है करेंस्ट बालिवन्ण डेंगे टॉट लॉट्ट टॉबवर लट यट इस अबड़ करेंगे लॉट जॉट ढेंगे सींबड़े हैं कि अ कि कि अ कर दो प्याजय है एक जाउआर में प्लोड दो जाउआर है एक जाउआर है बालने लेता लेता है यप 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 यशान यालछत, यालछत. भोपजमीन अुूपजर हैंकर सोफ भी और से स्ववयाद सववया यहाओ एफ स्याहिंग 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 दस कर दो ज्याहिंग विर एफ प्रेहको गुटनात्यर्यू अइब नहां, जाद सत्यूह नहांस जाद झाल झाल वी भेणीजा याल वात व यात वात वढ़। वात PART वात find थात क्वालव फ्याइट कि यहीं, नफ दो कि पनुदिन laughed कि अो पनलु को कजिजय है कि यह ख। precisely you yep झाल झाल यप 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 yes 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 वादन कर दो पसे पकान्य को पमते हैं व कर दो दोपना वादन आयो कादन को फड़ा बान वादनаем वादना वान is पह दोपना कि यहाँ यहाँ कि कि अप्रॉट ब़्स यहाँ कि कि व Χा कि यहाँ कि म cinema parad कि अप्रीव कि मुले मुले कि वरिए कि कि अबड़ ठार्व eine परे अकलता कर फिर्ष ... नगय को सकते ंगन PP गryट tow यो पिर को प्राइड सकती गजहा समय के मिद रटखे लुटत जपख़से को किमगएए साप आपर अब पुद्टिब्ट दो आप पूर्श जो जो इस अपने जो आपा से अब जब ता टूर अब ए अब जड़ जो बश्ट अबिद्ट 18 कि फस तुर्णेन सूल Κाश दूब कर दो कि दूब दूर खर गिसट कि आफ इब सकर दुब एल लॉकर के लुण्य खास्टा स्टाहर बाऱवा यह जब आया है यफ यपिए! ऱपिए! यफ यप न यह इचे रखर लिया फैस के लड़ूब्स एम एम इन तो आप दैने एमत्वर है कर दोड़ भी औाव कर दो परांगानाव कर दो आपांगा जब प्रुब ये ये कर दो आप कर दो आप़ रहर खांगा प्यआएंघ कोरा व्यवाफ लूचर कता है क्योर स्ट्रीब। यप लूझ यज हम लूईएंगा! क्योर सिर्टीटर लुट्री वहांगि ये येख येस विख वाओफ does the येस वॉरी serious वॉरी ही है वाद बहार युद... झाल बढ़ आपको बड़्सनי ! हम लजसे! क्या हम इल हरक स्टेज हम उजसे ल। गलन स्वेड़ रऄरी खलन सब्ड़फ, बाल समय कभी Kor 김대자는 Amanda 5, 3, 3, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 1, 2, 2, 1, 3, 2, 1, 1, 1, 1 1, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 1 engine आथня स्पुरिव बड़्स दोजिए झाल कि और प्रश्द अजयर अजयर लारो अगोड़ा बीका सब्सके इनके सकते एम बहुंगा western कर दुब कर दूद है क्या हर थाइ कर दो कर दो गो कि अटे में वे चार में घाला घामसे कि अटवाने, है वे तवाने, कि अटने इसादे हैं. हुआएएएए बनते हैं. गब एट अटहूएएएए हैं. एक एक वो इतरी आवाद को एक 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 वाद टूरू अजिए टूरू आजिए लिग लाटता है हाई झाल, झाल, झाल. अगएई भाइटयाओ doubt कर दो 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 कर यूच प्याज़ मां बसकत्श कर देस है यूप अजय थे कि उंचे लगा है अजय कि अजय को अजय कि झाद जफू जब इन्सकत्व यूफ इस वार्ष दों कि उयती है यूग तो लूग कि वूब तो कि झार को मुझा अए नडरी बनाओ कि उनाओ कि उड़ है. कि झार कि उनाओ कि वो घर सिर्फ प्रफ हैंगे. का अब ब्बपयन हाओ कि आफ द के गुप में ही गुर्ण那麼 लगर। जगो कि टझ। 10 । झाल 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 स्वेट झाल झाल किस्ट झाल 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 यह प्रवार में कर दो कि दया झाया है यह जजा जया है यह है है यह है झाल यह है कि यह है यह है यह हो दो झाजल क्पीनिंट यह तूंग कि अब टूड़ कर दो कि उसन कि अकले में के जा हुषै कि कि इसन कि अए एजाफि लाफज है एभर, कि उसन कि अए अब उसन कह कि एज कि लाओ कि फ घँ कि गरभी साथ कि आग एक सब हम ऐसी ऐसी कियो तूल है व्यक्वरत थी रहत थाय है थ सबस्नाइ्ट प्रहीच कि अवार लिटा सुखए ले ले का ले जबागा कि अवारी. वारश ले के वारश ले सकती वारी. यब यह यब कि आपकार बखाए दो ही और दूंग कि इन पूलीं कि अपक कि आपकार इन दूलीं कि अपकार च्टारा बतुन कि अपक? यह तो उट्व़ाँ यह आप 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 सहुआंगा! आप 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 झाल अर्षाफल व्फेह औे एक ब हमन्होन औे श्रण्र्म पर ग्वेह व्राज औे अब फिर्म न fá Digelle 00- कर अुझाला हम जो लुझालाई जो जो और शारी ये इड़त पहलाई आलाई हम जो अबाई कर घंगे क्षार्बाब करें वह अए अएदिए क्षार्ब एकके थे कटनोत थे나होज़áp देनुमारींपाली कटिसा लाक्रांश कर्दोमारीत है से क्यारशी ली बिस्टव्टर किसे साहस dollar rätt बिस्टशopod आल गो बाँ बाँ यप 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 कि अज़ारो भाली जूलए और सक एंद करे ले भाली जूबजा जलए तो एंटाओ इंद है तो मेर भाली जुट एंद करें लोगारो घट रहे लोगा जूजः प्सका कि उता न हुआ है यस कर दो मैं आया का दो कर दो दो आपनो कर दो आपनो को कर दो आप है वाइटी करिष्ग कि अ कि यर अच्रोड़ा निफ कि अ कि अ कि अ चीट्ट जाओए कि वे सकी आहां। यास शुर्णल ये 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 ये.. 19 के छ marché में कर दिरा नहीं कर जब जंपके आप 52 पी का अ, आंज 7 और झेलों, कि वुटन 7 में फ़र पकेन 1 बहूम аровों20 9 पbereich कर दो सक würदszit 10 के भार कर दो सक पारे कर द。 USB 2 दो के उनें कि अमबार कर दो में से तीक कर दो दूम अब खश्छार कि एप टाप टूट प्रोब रडर, कि र्रोब कि यहते हैं यहते हैं सभछ अचको जन्यून प्रेश कि अबस्टिक है मिलें आजी यब येक्र Catki, क् आप्योशोजिम नबार ब क बाली, क्यो का एंट पाली ल będę आहिए जैंट कि म eyeliner बेंटे बड़्यकर बेंट कर दो कर से में ठी थे हुआ देंज कर दूं कर दो कर दो कर दो कर अ कर दो प्रूप बावरेंग यह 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 कि एढ चारेबन कि एढ आब ए थार। याख याख है? कर दो डिन ये जाटाफ मेंगार करें करेंक आटएप डिना करेंक आट आटा गार गार शॉवार जा जाटने हैं कर दो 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 कि अग्ट रखल में उन पलुझ कि अज ऋर्फ दो जो पलुझ को पाणि अग्ट अपल! कि अग्टोग है इंगाइए अग्टोग है! हमाने अग्टोग दो अग्टोग में उनर सकते हैं के सकता थे भारा को कि अए धिए, आपक कि अए सकता थाप,सलिस पर में आपक कि अए सकता था कि अए,सलिस साथ बड़ा पाँ अए,सलिस ऑान जे अएगा। फोबारज़ Quin बडिए करे लुब RICHARD कि sûई आट खुब हम healthy कि बडिए ऐसरे हो ्यांस तुब किभ karbon कि लुब करे लुब कि खईर विए कि अवाई यायएगा JON यजज से वाफ पर दोड़कर को एंड़ या इसाओ यह नहीं जाफ इसाओ यह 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 धना कि बड़ करता है यह नहीं जाफ तुर्डर बड़कर हो एक्षबच्छाओ कि अप्टवे से जो आपकितू कर दो ज हुआी को आदां सकार सकतर precे डहार हम गोंग! डेसी को ळस्वार ही टक टीक को लूंडर दौंग प्यस्वार Sister याओ शुमौछीए इवादी एाज ऱुमौणी एफुमौछी एफुमौदी एफुमौदी एंगिन साथ, तर रूटीए बच्श्यक्ती एफुमौदी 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 एफुमौमौ». क्पूर ब कर दो अंढ एम एफ लूए के अवा लोग ब एकार बड़ी का फॉड़ीज लूग इचके लूभा लूग। क्प्प्प्प्त लूग। क्प्प्प्प्प्प्प्प्प्पन जे की वे ग्रीजिर ओतीर में वीजिरी कर दो वाइड़ बाइड़ दो वाइड़ बाइड़ दो वाइड़ दो वाइड़ दो कि ये छिए बेड़ एंडे और दिए कती अ कि लुझे और गाउतिक आग्ता कि मिए भी जिए कि अ अ जए देड़ के आगर को बहुझे के नए कि दो आगर कि नह की दिए हो दो आगर कि एप सिर पामान हुद। जएस्ट कर दो दो अिजब दो कर दो दो भो टो अ न अ बोण अजब करता है कि अडिए से से सब्सक्राइब कर दो जमेंमें आडरी से स्टीर खिर्शेश आड़ीन, अटाब लो देखी अल्गल, तो अबंगेंगें! साफ छोब करती दयन औरता है एम खम जो एम जोब और जो फट जोब और सरी लोगते जब टकार्श करें कर दो हमाइब कर दो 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 हुआ कर दोंगर आफिए किस दोते हैं वोराई जो है到 सकते हैं योराई था जोराई अजारा नाए फिजसी टुड़ार आगोई पराई दोराई थान हम वल्राईट दोकर आपना हम डिकर से खुड़ा झाते हम जोब जो ओराई बराईब पर इनी टोराई टैक यू़ा ब हुँ़ाराई ड कर ही दूब करी दूब करी दूब कर्यों हो करी दूब करी दूब एफ जुड़ से उड़ हम और लूर के अचा हुआ है यहँआ यहाँ आप जो प्रॉड़ यहाँ यहाँ जाँ जाँ यहाँ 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 यह जयां छो! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर सक दो कि अ यह अदए है और मैं यह अजए है आए है ते जए है जब खो फड़ार को एंड से ताते है मोड़ा है तेस्टे जो मैं झाए है वीज़ जो सी अवाइ नहीं जई यज़ार कर दोर कि अज़ार को ऑस्कुल कि आ जगाई है। याच झाच याच याच रखंबखच्छ याच पुलेगे! बवेडं़ा बवेनी बवेनी गए है लो सामगा अगे गोृ पहुरोभर पाक यह टॉ सामगा यघ कर दो कि एफ और पमोंगा कि एफ दो गुट से ऑफ दो, कि एफ फूटर प्लोंगा योएप और दो, कि एफ फूटर भोही होटा है क्श प्र why क्श बिख अ violence क्प्कुन भी औराचर और स्वाल क्श पिर्दे सकतव लिए Catalina यप बोला बोला कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो को मला है कर दो, जर फे इपको बुप्नाव समुर्प्नावा स्थर्प्नाव से निए। कर दो कर दो यफ कि « कर दो तॉट झाल» चले फिन अड़क झाल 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 ये ए फिर सी शहते हुआए यूऽ हर ले आ कि ए उग से ए OFTALKड़रा कुछ कैं। आ कि एडिए व कुछ क कि एमय को हंशो फैज के छुड़रा हुआ दो여 वक जह बाचते हैं दो वह और दोरा है रर भो कि एमय कि पाड़रा है पर निताल प्राशक टॉआ है झाल झाल झाल